सब्सक्राइब करिए एक्जाम क्रेकर को और दबाएए इस बेल आइकन को हमारी यूजफुल वीडियो सबसे पहले पाने के लिए वेल्कम टे एक्जाम क्रेकर दोस्तों आज हम लोग बहुत ही इंपोर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं और वो टॉपिक है diseases caused by bacteria and virus जो हमारे bacteria और जो virus हैं जिवाण और विसान से होने वाले रोगों को देखेंगे इस से पहले वीडियो हमने प्रोटो जोवा से होने वाले रोग को देख लिया था और फंगस से होने वाले यही दो बच्चे हुए थे एक bacteria और एक virus इन ही को हमें आज देखना है कि इन से होने वाले जो रोग हैं उनको कैसे पहचाने और उसके लिए क्या ट्रिक है आईए चलते हैं एक एक करके देखते हैं सबसे पहले जवालों से होने वाले रोभों को देखेंगे और उसके लिए ट्रिक है वह जो रिख द्हि को निए Almost और प्लेग सिटी से आपका सिप्लिस और टेटिनिस इसे आप याद रखेंगे देखिए मैं इसमें यह भी बताता है कि एक्जाम में कौन सा इंपॉर्टेंट है एक्जाम में ज्यादा तर आपको यही मिलेगा टेटिनिस तो इसे याद रखेगा यह जीवाणिओं के ओजसे होता है ठीक है अब अगर पुराने लोहे से कट जाता है तो लोग बोलते हैं टेटिनिस के इंजेक्शन लगवाने के लिए वो उस पर बैक्टिरिया रहता है वो बैठा रहता है आप यह यह याद रखेंगे कि यह बार ब एक्जाम में आता है और यहां देखिए कूट नी तो कूछ से हो गया कुछ ट्रोक कोड जिसको जानते हैं टाइफाइड यह भी मोस्ट इंपोर्टेंट है याद रखेगा यह एक्जाम में बहुत बार पूछा जाता है कि यह दोनों बहुत बार पूछे जाते हैं तो आप से है जा तो आप यह सब चीजों को याद रखेंगे ताकि कोई भी क्वेश्चन इससे बच के ना जाए क्योंकि यह सब अगर आपने कर दिया तो आप दूसरों से लीड कर जाएंगे अगर यह ट्रिक आपको ना समझ में आ रही हो उतना अच्छा सूटेवल ना लग रहा ह से डी टू थ्री रोग हो गया जिसे काली खासी वूपिंग कफ कहते हैं अब बस कुछ नहीं है सी से कॉलरा एंसर नीमोनिया लप्रसी कोड जिसको कहता है हिंदी में प्लेग गोनरेला डिप्थीरिया डाइरिया टेटनस टाइफाइट टीवी और वूपिंग कफ सेम वही ह बस इंग्लिस में इसके नेम है तो आपको इसमें क्या याद रखना है यहां से डिप्थीरिया और डाइरिया यह भी एक्जाम में आता है और टेटनस टाइफाइट टीवी यह कई बार एक्जाम में आया हुआ है तो यह वूपिंग कप काली खासी आप जानते ही है आखरी है तो इसको मैं डाल दूंगा एक्जाम करेकर का जो एप है अगर नीचे आपनों को जुरूत हो तो कॉमेंट करिए मैं डाल दूंगा उसको अब देखिए बात है हम अपनी बैक्टीरिया बैक्टीरिया आओगा आप वायरस जिसको बोलते हिंदी में और बहुत ही आसान सा गार दिख है कि रेका हमें हीट करके और पीछे पढ़ेंगे ठीक है याद करने के लिए पीछे पढ़ेंगे पीछे छोड़ गई मलब आप इसको और इसे करते हैं को मीभी तो याद रही गई है तो दिखें रेखा उसे जो रे है उसका मतलब रेवीज खास एक खसरा मैं आपको बताता चलूंगा इसमें कौन सा मिनजाइस का रोग है हेट्डाइटिस कई बारे उक्जाम में आता है ट्रैकोमा ये गले में रोग होता है तिक इसको याद याद रहरा हीरी इंपोर्टेंड में है इसको अंहीं हां करके हान पहुंच गई यहां देखने लेकिन अगर आप देखें तो हमने क्या बोला कि यह वायरस जनित रोख है वायरस मतलब हवा में फैल जाएंगे तो कुछ चीजों को तो आप बिना जाने ही बता देंगे जैसे एट्स चेचक होता है तो लोग दूर चले जाते छोटी माता इंपोटेंट वह आजाता है देंगू जो र क्योंकि से आपने देखा था टाइफाइट से बैक्टीरिया नहीं इसलिए बार बार वह भी आता है और यह डिंगू वाला भी आता है इस चीज को आप क्लियर का अगर यहां कर लिए तो फिर आपको पूरी जिंदेगी नहीं भूलेगा कि जो टाइफाइड का उखार होता है वह बैक्टीरियल डिजीजेज होते हैं जबकि डिंगू जो है वा पसंद आया हो तो आप लाइक का बटन जरूर दमाए और अगर वीडियो पसंद नहीं आ तो डिसलाइक करिए जिसलाइक करना बिलकुल माना नहीं है अगर नहीं पसंद आया आपको तो डिसलाइक करिए लेकि मुझे लग रहा है यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और अगर अच्छा लगाओ तो लाइक का बटन जरूर प्रेस करिए इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवा जाहें